मेरा हार्दिक नमस्कार स्वीकार करिए। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी का क्लास में हार्दिक स्वागत है। और आज भी इस ब्रह्मास्त्र श्रृंखला में हम लोगों का एक छोटा सा टॉपिक है, छोटा लेकिन महत्वपूर्ण टॉपिक है, और वो टॉपिक है भारतीय मुद्रा प्रणाली का इतिहास। इस सेगमेंट पर मैंने अक्सर करके काफ़ी बार आपसे डिस्कशन किया है। छोटे-छोटे प्रश्न जो अक्सर करके परीक्षाओं में पूछे गए हैं मैंने डिस्कस किया है, लेकिन आज मैं केवल इस टॉपिक को कुछ महत्वपूर्ण सिक्कों को लेकर, प्राचीन भारत के सिक्कों को लेकर आपके सामने उपस्थित हूँ। मुझे उम्मीद है आप लोग क्लास में आ गए होंगे और आप चाहेंगे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे तो बेहतर होगा, और अगर नोट करना चाहें तो नोट कर लीजिएगा। अब एक बड़ी बात यह है, आप देख पा रहे हैं मुद्रा प्रणाली का इतिहास है, ठीक है, history of Indian coin system. भारतीय इतिहास के प्राचीनतम सिक्के क्या कहे जाते हैं, तो आपको ध्यान रखना चाहिए भारतीय इतिहास के प्राचीनतम सिक्के पंच मार्क्ड कॉइन्स कहलाते हैं, या इनको आहत सिक्के भी कहा गया है। और आपको शायद याद हो, इस तरह के प्रश्न अक्सर परीक्षा में पूछे गए हैं, और आज ये टॉपिक के रूप में आप पढ़ लीजिए इस पूरे भारतीय सिक्कों को प्राचीन भारत के। तो ये भी पूछा गया है कि ये सिक्के किस समय प्रकट होते हैं, किस समय हमें दिखाई पड़ते हैं, तो लगभग छठी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास हमें दिखाई पड़ते हैं। आपको ध्यान रखना चाहिए कि इन सिक्कों पर किसी शासक के नाम, चित्र अथवा तिथि का उल्लेख नहीं है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान रखिएगा। इन सिक्कों पर किसी भी शासक का नाम, चित्र अथवा तिथि का उल्लेख नहीं हुआ है, बल्कि इन सिक्कों पर चोट पहुंचाकर इन पर प्राकृतिक दृश्यों का चित्रांकन किया गया है, ठप्पा लगा के, मतलब ऐसा कह सकते हैं। इसीलिए इनको आहत सिक्के कहा गया है, है ना। आहत सिक्के, आहत मतलब चोट पहुंचाई गई है इन सिक्कों पर। ये बात क्लियर हो रही है, मुझे उम्मीद है समझ में आएगी। और ये ध्यान रखिएगा कि ये आहत सिक्के आगे चलकर मौर्य काल की मानक मुद्राओं के रूप में दिखाई पड़ते हैं। विशेष ध्यान दीजिएगा, मौर्य काल में आहत सिक्कों का प्रचलन है, लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए किसी भी आहत सिक्के पर किसी भी मौर्य शासक के नाम का उल्लेख नहीं है। मेरी बात समझ रहे हैं? जैसे आचार्य कौटिल्य ने भी मुद्रा प्रणाली के लिए टकसाल अधिकारी के रूप में लक्षणाध्यक्ष का उल्लेख किया है, आपको पता है। नकली सिक्कों की जांच करने के लिए एक अधिकारी रूपदर्शक का उल्लेख किया है, आपको पता है। बाजार में सिक्कों को जारी करने के लिए एक अधिकारी सुवर्णाध्यक्ष की उन्होंने चर्चा की है अपने कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में, आपको पता है। तो मतलब मुद्राएं, मुद्राएं तो चल रही हैं, मौर्य काल में भी मुद्राओं का प्रचलन है और भी बहुत सारी डिटेल कौटिल्य ने दी है। लेकिन अगर आपसे ये कहा जाए कि चंद्रगुप्त मौर्य का सिक्का मिला है या अशोक का सिक्का कहाँ से मिला है, बिंदुसार का सिक्का कहाँ से मिला है, बिल्कुल भूल करके भी आपको ये जवाब नहीं देना है। मौर्य काल में सिक्के मिलते हैं, आहत सिक्के हैं, लेकिन इन सिक्कों पर किसी भी शासक के नाम का उल्लेख नहीं हुआ है। आपको ध्यान देना चाहिए, इन सिक्कों पर किसी भी शासक के नाम का उल्लेख, चित्र का उल्लेख, तिथि का उल्लेख नहीं है आहत सिक्कों पर। विशेष बात है। फिर ध्यान दीजिएगा कि इन सिक्कों का कोई निश्चित आकार भी नहीं है और इनका कोई बहुत मानक वजन और आकृति भी नहीं है। बस ये सिक्के हैं। आहत सिक्के मौर्य काल की मानक मुद्राएं कही जाती हैं, कही जा सकती हैं, लेकिन किसी भी मौर्य शासक का नाम किसी भी सिक्के पर अंकित नहीं है। I repeat, किसी भी मौर्य शासक का नाम किसी भी आहत सिक्के पर अंकित नहीं है। इसलिए कभी भी ऐसा नहीं कहा जा सकता कि इस मौर्य शासक के सिक्के मिलते हैं, किसी भी मौर्य शासक के नाम अंकित सिक्के नहीं मिलते हैं। ध्यान रहेगा आपको। अब बात आती है कि भारतीय इतिहास में पहला स्वर्ण सिक्का, सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्के, तो आपको ये भी सामान्य प्रश्न है, पता नहीं कितनी बार आया है, हिंद यवन वंश को है, मेनांडर प्रथम ने ये सिक्के जारी किए हैं। ठीक है, पहला वो हिंद यवन शासक है जिसने भारत में अपना नाम अंकित करवा के चित्रयुक्त, ठीक है, चित्रयुक्त और लेखयुक्त, ध्यान रखिएगा, चित्रयुक्त और लेखयुक्त निश्चित आकार, आकृति एवं निश्चित वजन के मानक स्वर्ण सिक्के प्रचलित किए। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, चित्रयुक्त और लेखयुक्त, बात क्लियर हो रही है। अगर यही बात ऐसे आ जाए कि तिथि का अंकन, तिथि या संवत का अंकन वाले सिक्के, तो वो कादर्मक शक वंश का शासक है जीवोदामन। कादर्मक मैं लिख दे रहा हूं, आप नोट कर लीजिएगा।
और उनका नाम है जीवोदामन। ठीक है, अब ये बात क्लियर हो गई आपको। ये कहते हैं कि लेख युक्त सिक्के, चित्रयुक्त सिक्के, तो वो मेनांडर के हैं, हिंद यवन वंश में है। जैसे ये बात तिथि और संवत की आ जाएगी, उत्तर चेंज हो जाएगा और वो जीवदामन हो, जीवदामन हो जाएगा। क्लियर है। और अब देखो ये भी दिखाई पड़ रहा है, मेनांडर के सिक्कों पर चक्र का अंकन हुआ है। इससे क्या पता चलता है? इससे पता चलता है कि मेनांडर ने बौद्ध धर्म के प्रति अनुरक्ति दिखाई। आप ऐसा भी कह सकते हैं कि पहला विदेशी शासक भारत के अंदर, पहला विदेशी शासक भारत के अंदर जिसने बौद्ध धर्म के प्रति अनुरक्ति दिखाई वो मेनांडर है, जो बौद्ध धर्म को स्वीकार करता है। ठीक है, भारत के अंदर पहला विदेशी जिसने शैव धर्म के प्रति अनुरक्ति दिखाई उसका नाम विमा कडफिसेस है, कुषाण वंश का शासक है। भारत में पहला विदेशी जिसने भागवत धर्म के प्रति अपनी अनुरक्ति दिखाई उसका नाम हेलियोडोरस है। इतनी बातें क्लियर होनी चाहिए। और अगले पृष्ठ पर देखिए क्या बातें आ रही हैं। अब कुछ और महत्वपूर्ण बातें हैं, ध्यान रखिएगा। कुषाण वंश में पहली बार स्वर्ण सिक्का किसने जारी किया? वो विमा कडफिसेस है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। एक मेरा अनुरोध है, बहुत ध्यान से सुनिए। हो सकता है किसी पुस्तक में आपको ये लिखा मिले कि भारतीय इतिहास में पहली बार स्वर्ण सिक्का विमा कडफिसेस ने जारी किया, गलत बात है। मैंने अभी बताया कि भारतीय इतिहास में पहली बार स्वर्ण सिक्के हिंद यवन वंश के शासक मेनांडर प्रथम ने जारी किए, लेकिन हाँ, कुषाण वंश में सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्का जारी करने का श्रेय विमा कडफिसेस को है। ठीक है, और जटाजूटधारी शिव अंकित हैं उसके सिक्कों पर। मैंने अभी बताया कि वो शैव धर्म का मतानुयायी है, नंदी बैल और त्रिशूल का चित्रांकन हुआ है। इससे संकेत मिलता है कि विमा कडफिसेस ने शैव धर्म के प्रति अनुरक्ति दिखाई। तो मैंने अभी आपको बताया कि पहला विदेशी शासक भारत में जिसने शैव धर्म के प्रति अपना अनुग्रह दिखाया, अपनी आसक्ति दिखाई और स्वीकार किया, उसका नाम विमा कडफिसेस है। क्लियर हो रही है बात? आगे देखिएगा। अब बात भगवान शिव की आ रही है कि भाई क्या शिव भगवान का चित्रांकन कहीं और भी है? तो हाँ है, और वो है बंगाल में।
गौड़ नरेश शशांक के सिक्कों पर जटाजूटधारी शिव, नंदी बैल और त्रिशूल का चित्रांकन हुआ है। ये प्रश्न भी अक्सर बनता है। मेरी टेस्ट सीरीज से आपको जुड़ना चाहिए। मैं कई बार आपको आमंत्रण दे चुका हूँ, बहुत सारे छात्र जुड़े हैं, बहुत गंभीर छात्र ही मुझसे जुड़ पाएंगे। जिन्होंने अभी आधे अधूरे मन से तैयारी शुरू की है उनके लिए फिर आपको लगेगा कि सर बहुत कठिन है पेपर मेरा, लेकिन सामान्य भाव से यदि आपने पढ़ा है और रिवाइज़ किया है अपने पूरे प्रश्नों को और पूरे टॉपिक्स को, तो आप मेरे प्रश्न पत्रों को आसानी से हल कर पाएंगे। मेरी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ में आपको अपनी भागीदारी सुनिश्चित करनी चाहिए। ये आमंत्रण है, शेष आपकी इच्छा पर निर्भर करता है। हम लोग 125 प्रश्न एक पेपर में हल करते हैं और वो एंशिएंट और मेडवल और मॉडर्न वो तीनों खंडों में बराबर विभाजित होते हैं। और साथ ही साथ ये प्रश्न पत्र एकदम कमीशन के मानकों के अनुसार प्रागैतिहासिक काल से लेकर और 1965 तक समस्त टॉपिक को कवर करते हुए तैयार किए जाते हैं। बहुत ही वैज्ञानिक और बहुत ही सटीक टेस्ट सीरीज है। इसके साथ ही साथ हमारी एक आपकी तैयारी और आपकी रिवीजन को मुकम्मल करने के लिए एक हमारी 250 पन्ने की बुकलेट है। जैसा कि मैं आपसे हमेशा कहता रहा हूँ कि आप उस 250 पन्ने की बुकलेट को आप ले सकते हैं। अब वो बुकलेट आपके सामने है। इसमें इतिहास के तीनों खंडों को, एंशिएंट, मेडवल, मॉडर्न को ढाई सौ पन्ने की ये बुकलेट है, आपके लिए तैयार करवाया गया है। केवल परीक्षोपयोगी महत्वपूर्ण टॉपिक, बड़े गंभीर टॉपिक इसमें कवर किए गए हैं। देखन में छोटन लगे घाव करें गंभीर वाली स्थिति है। आप ध्यान रखिएगा, क्लास से हमेशा बताता रहा हूँ, सैकड़ों छात्रों ने अपना सिलेक्शन, अंतिम चयन सुरक्षित किया है हमारी क्लास और इस बुकलेट और हमारी टेस्ट सीरीज़ के माध्यम से। तो आप चाहें तो स्क्रीन पर दिए गए नंबरों के माध्यम से आप संपर्क करके इस बुकलेट को अपनी रिवीजन की प्रक्रिया में शामिल कर सकते हैं। आपको इतना ज़रूर बताना चाहूँगा कि ये बुकलेट किसी भी पुस्तक का पर्याय नहीं है। ये बुकलेट केवल आपको रिवीजन में हेल्प करेगी। अगर आपने अपनी विषय को, अपने अध्ययन सामग्री को अच्छे से पढ़ा है तो ये क्विक रिवीजन में ये बुकलेट आपको बहुत मदद करने वाली है। तो फ़िलहाल आइए हम लोग और शुरू करते हैं अपना टॉपिक, कंटिन्यू करते हैं। और ये ध्यान रखिएगा कि शशांक शैव धर्म का कट्टर मतानुयायी था।
उसे बौद्ध द्रोही शासक के रूप में भी कहा जाता है, क्योंकि यह प्रश्न अक्सर आया है कि उसने बोधि वृक्ष पीपल को कटवा दिया। कौन सा शासक था जिसने बोधि वृक्ष पीपल को कटवा दिया? तो उसका नाम है शशांक। ठीक है, उसका नाम है शशांक। अब देखिए भगवान शिव से ही बात आगे बढ़ रही है आगे, और अब बात आ रही है कि हर्षवर्धन के सिक्कों पर। ये भी ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न भी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में पूछा गया है कि भगवान शिव एवं माँ पार्वती का चित्रांकन किसके सिक्कों पर है, तो वो हर्षवर्धन के सिक्कों पर है। क्लियर हो रहा है। व्यक्तिगत रूप से हर्षवर्धन शैव धर्म का मतानुयायी था, यद्यपि कि उसने बाद में बौद्ध धर्म के प्रति भी अपनी अनुरक्ति दिखाई। मुझे उम्मीद है ये बातें आपको क्लियर हो रही होंगी। अब ये ध्यान रखिएगा, ये देखिए लिखा हुआ है ऐसा कि विशेष महत्वपूर्ण बात है। वो बात क्या है कि कुषाण वंश के शासकों ने सर्वाधिक शुद्ध स्वर्ण सिक्के जारी किए। ध्यान रखिएगा, शुद्ध, प्योरेस्ट गोल्डन कॉइन्स, जबकि कुषाण वंश में सर्वाधिक, कुषाण वंश की बात हो रही है, कुषाण वंश में सर्वाधिक संख्या में स्वर्ण सिक्के जारी करने का श्रेय कुषाण शासक कनिष्क को है, है ना। अगर ये कहता है कि भारतीय इतिहास में सर्वाधिक स्वर्ण सिक्के किस वंश के शासकों ने जारी किए, तो जवाब है गुप्त वंश के शासकों ने जारी किए। शुद्ध सिक्के, शुद्ध स्वर्ण सिक्के वो कुषाण वंश में है। कुषाण वंश में सर्वाधिक सिक्के तो वो है स्वर्ण सिक्के जारी करने का श्रेय, तो आपको ध्यान रखना चाहिए कनिष्क प्रथम है या कनिष्क है। ठीक है, अब देखिए ये रिमार्क करके अगली बात है कि यहाँ पर विशेष ध्यान देने की बात है। यहाँ पर विशेष ध्यातव्य है कि भारतीय इतिहास में सर्वाधिक संख्या में स्वर्ण सिक्के गुप्त शासकों ने जारी किए हैं, है ना। अगर ये कह रहा है कि maximum number of golden coins किस वंश के शासकों ने जारी किए, तो वो गुप्त वंश के शासक हैं। और गुप्त वंश के शासकों के द्वारा जारी किए गए स्वर्ण सिक्कों में शुद्धता की मात्रा क्रमशः घटती गई, यानी कि सिक्के तो नंबर ज़्यादा हैं, उसमें संख्या में ज़्यादा हैं, शुद्धता घट रही है। कुषाणों के सिक्के सर्वाधिक शुद्ध हैं लेकिन संख्या कम है। क्लियर हो रही है बात। अब देखिए कुषाण वंश के कुछ सिक्कों पर डिस्कशन कर लीजिए। कनिष्क के सिक्कों पर भगवान बुद्ध का चित्रांकन हुआ है। कई बार इस प्रश्न का कई परीक्षाओं में पूछा जाना अब तक हुआ है, भविष्य में भी हो सकता है ये पूछ लिया जाए कि बुद्ध का चित्रांकन वो कनिष्क है। कनिष्क ने बौद्ध मत की महायान शाखा के प्रति अपनी अनुरक्ति दिखाई, ये भी ध्यान रखिएगा। हुविष्क है, शिवलिंग का चित्रांकन हुआ है। और मैं आपको बत-, बता दूं, हुविष्क के सिक्कों पर ही लकुड अर्थात दंड का चित्रांकन हुआ है।
लकुट या दंड पाशुपत संप्रदाय का प्रतीक चिन्ह है। तो ये भी पूछा जा सकता है कि पाशुपत संप्रदाय का प्रतीक चिन्ह, पाशुपत संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? लकुलीश थे, शिव के अट्ठाईसवें अवतार माने जाते हैं। पता है, प्राचीनतम शैव संप्रदाय है पाशुपत। तो वो ये कह रहे हैं कि ये बताइए कि लकुट का चित्रांकन, दंड, वो हुविष्क के सिक्कों पर है, शिवलिंग का चित्रांकन हुविष्क के सिक्कों पर है। कई बातें एक साथ एक समय में क्लियर हो रही हैं। और अब देखिएगा ये आ गया, यही बात आ गया, देखिएगा थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिए। हुविष्क के सिक्कों पर अभी मैंने आपसे डिस्कस किया है, लकुट अर्थात दंड का चित्रांकन हुआ है, जो पाशुपत संप्रदाय का प्रतीक चिन्ह है। क्लियर हो रहा है? फिर ध्यान दीजिएगा, हुविष्क चतुर्भुजी विष्णु भगवान, कई बार चर्चा हुई है, जबकि कुषाण शासक वसुदेव के सिक्कों पर चतुर्भुजी भगवान श्री कृष्ण। ये सब बड़े सटीक और बड़े महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, कभी ना कभी कहीं ना कहीं पूछे गए हैं। यद्यपि कि मेरी ये बात कई बार रिपीट हो जाती है लेक्चर में कि सर कहीं ना कहीं पूछे गए, कहीं ना कहीं पूछे गए, तो वास्तव में ये महत्वपूर्ण प्रश्न जो कहीं ना कहीं पूछे गए हैं या पूछे जाने की संभावना है, मैंने इनका कलेक्शन करके आपको दे दिया है। अब आपकी ये जिम्मेदारी बनती है कि आप इसे अच्छे से तैयार करिए। सातवाहन शासकों ने सीसे अथवा पोटीन के सिक्के जारी किए, ठीक है, सीसे, लेड अथवा पोटीन, ठीक है ना। कभी गलती से किसी क्लास में छात्र ने पूछा था कि सर कांच के सिक्के, मैंने कहा कांच के सिक्के, बोले सर शीशे के सिक्के, मैंने कहा शीशा नहीं, शीशा नहीं, सीसा। डाउट क्लियर हो रहा है ना? सातवाहन शासक शातकर्णी प्रथम का नाम याद रखिएगा, हमेशा याद रखिएगा, अक्सर करके गलती होती है। सांची के स्तूप का चित्रांकन हुआ है। सातवाहन शासक शातकर्णी प्रथम के सिक्कों पर सांची के स्तूप का चित्रांकन हुआ है। क्लियर हो रहा है? दिक्कत तो नहीं आ रही है? समझ आ गई बात? और फिर ध्यान दीजिएगा, वशिष्ठी पुत्र पुलमावी के सिक्कों पर इस प्रश्न को यूपीएससी ने पूछा है, दो पतवारों वाले जहाज का चित्रांकन वो वशिष्ठिपुत्र पुलुमावी है। स्क्रीनशॉट लीजिए फटाफट। और अगर कभी वशिष्ठिपुत्र पुलुमावी नहीं है तो यज्ञश्री शातकर्णी को करीबी जवाब चुना जा सकता है, लेकिन वास्तव में जो यज्ञश्री शातकर्णी हैं उनके सिक्कों पर मत्स्य, शंख और जहाज या जलपोत का चित्रांकन हुआ है। ये बात तो क्लियर है। अब मामला ये है कि दो पतवारों वाले जहाज का चित्रांकन, तो अगर दो पतवारों वाले जहाज के चित्रांकन की बात आ रही है तो एकदम सटीक और सही जवाब वशिष्ठिपुत्र पुलुमावी है। कौन है वशिष्ठिपुत्र पुलुमावी? लेकिन अब वशिष्ठिपुत्र पुलुमावी अगर विकल्प में नहीं है तब आप यज्ञश्री शातकर्णी चुन सकते हैं, करीबी जवाब होगा। लेकिन अगर वशिष्ठिपुत्र पुलुमावी हैं तो वही चुने जाएंगे। मत्स्य, शंख और जहाज, जलपोत, यज्ञश्री शातकर्णी। अब गुप्त वंश में सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्के किसने जारी किए पता है? चंद्रगुप्त प्रथम ने। अक्सर करके ये प्रश्न आया है भाई, स्वर्ण सिक्के गुप्त वंश में किसने जारी किए? चंद्रगुप्त प्रथम ने। याद आ रहा है कब जारी किया, बताइएगा। और अब बात आ रही है गुप्त वंश में सर्वप्रथम रजत अर्थात चांदी के सिक्के किसने जारी किए, वो चंद्रगुप्त द्वितीय हैं, ध्यान रखिएगा। गुप्त वंश में स्वर्ण सिक्का चंद्रगुप्त प्रथम, कुषाण वंश में स्वर्ण सिक्का विमा कटफेसस, हिंद यवन वंश में और भारत में पहला स्वर्ण सिक्का मेनांडर प्रथम। क्लियर। और अब बात है चांदी के सिक्के की गुप्त वंश में, तो पहला चांदी का सिक्का गुप्त वंश में चंद्रगुप्त द्वितीय ने जारी किया। कब जारी किया? काठियावाड़ सौराष्ट्र की विजय के बाद उसने व्याघ्र अंकन वाले, बाघ के अंकन वाले रजत सिक्के जारी किए। बात क्लियर हो गई। और आगे देखिए गुप्त काल के स्वर्ण सिक्कों को क्या कहा गया है, अक्सर आया है दीनार। चांदी के सिक्कों को रूपक या रूप्य रूप, स्वर्ण सिक्के दीनार, चांदी के सिक्के रूप्यक कहे गए हैं। और इन दोनों का अनुपात एक अनुपाते सोलह है। याद रखिएगा, गलती ना हो। बेहतर कोशिश की है मैंने आपके बेटरमेंट के लिए, आपके सेलेक्शन के लिए। ईश्वर कृपा करें, बार बार एक ही बात कहता हूँ, लेकिन आप सार्थकता से एक दिशा में मेहनत करिए, सिंगल माइंडेड हो करके एक जगह अपनी ऊर्जा का संकेंद्रण करिए। और गुप्त वंश में समुद्रगुप्त ने वीणा वादन प्रकार के सिक्के जारी किए, ये बहुत महत्वपूर्ण है। किस गुप्त शासक के सिक्के संगीत प्रेम को परिलक्षित करते हैं?
समुद्रगुप्त के शासक को उसके सिक्कों पर वीणा बजाते हुए अंकित किया गया है समुद्रगुप्त। और फिर ध्यान रखिएगा, गुप्त शासक चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने आठ प्रकार के स्वर्ण सिक्के जारी किए। ये एक इंपॉर्टेंट बात है। जैसे ये पूछा गया है कि ये बताइए कि गुप्त वंश में सर्वाधिक संख्या में अभिलेख किस शासक के मिले हैं, वो कुमारगुप्त प्रथम है। सर्वाधिक अभिलेख किसके मिले हैं? कुमारगुप्त प्रथम के मिले हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय ने आठ प्रकार के स्वर्ण सिक्के जारी किए हैं। ये बात मुझे उम्मीद है क्लियर हो गया। और अब बात आती है, ध्यान दीजिएगा, विशेष महत्वपूर्ण है कि गुप्त सम्राटों में सर्वप्रथम चंद्रगुप्त द्वितीय ने, ने ही ताम्र मुद्राओं का नियमित प्रचलन किया। एक बड़ी बात है, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, अगर क्लास में बहुत कंसंट्रेशन के साथ बैठ रहे हैं तो काफ़ी लाभदायक होगा। वो ये कह रहे हैं कि ये बताइए कि सर्वप्रथम गुप्त सम्राटों में ताम्र सिक्कों का नियमित प्रचलन किसने किया, तो वो चंद्रगुप्त द्वितीय है। मामला ये भी है कि सर्वप्रथम किसके सिक्के मिले हैं हमें ताम्र सिक्के गुप्त वंश में, वो रामगुप्त समुद्रगुप्त के बाद जो थोड़े समय के लिए एक शासक बना, अयोग्य शासक था, चंद्रगुप्त द्वितीय का भाई था, ऐसा माना जाता है कि उसने भी तांबे के सिक्के जारी किए। चंद्रगुप्त द्वितीय ने नियमित प्रकार के सिक्के जारी किए, मतलब आम प्रचलन में आए। रामगुप्त के हमें कुछ कुछ तांबे के सिक्के मिले हैं, वो बहुत अधिक संख्या में नहीं है। तो नियमित सिक्के प्रचलन करने का श्रेय किसको है? गुप्त वंश में तांबे की बात हो रही है, ध्यान दीजिएगा, तो वो चंद्रगुप्त द्वितीय हैं। और ये ध्यान रखिएगा, ये बात वीणा वादन प्रकार के सिक्के कुमारगुप्त प्रथम ने भी जारी किए हैं, ठीक है, समुद्रगुप्त के अनुकरण पे। तो वीणा वादन प्रकार के दो शासक हैं, समुद्रगुप्त और कुमारगुप्त प्रथम। अब आप इसको देख लीजिए, गुप्त शासक कुमारगुप्त प्रथम के सिक्कों पर भगवान शिव के पुत्र स्कंद या फिर कार्तिकेय का चित्रांकन हुआ है, देवताओं के सेनापति भी कहे जाते हैं। तो ऐसा माना जाता है कि कुमारगुप्त प्रथम एकमात्र गुप्त शासक कुमारगुप्त प्रथम जिसने शैव धर्म के प्रति अनुरक्ति दिखाई थोड़ी सी, वो कुमारगुप्त प्रथम है। मैक्सिमम जो शासक थे उनका झुकाव वैष्णव धर्म के प्रति था, आपको पता ही है। तो अब ये पूछ रहा है मयूर उनका वाहन है, कार्तिकेय का चित्रांकन और स्कंद का चित्रांकन, तो वो आप ध्यान रखिएगा।
कुमारगुप्त प्रथम है, गुप्त वंश के शासक हैं। और फिर ये ध्यान रखिएगा, षडानन कार्तिकेय, षडानन कमलासीन कार्तिकेय, ग्यारह मुख वाले कमल पर आसीन कार्तिकेय भगवान का चित्रांकन किसके सिक्कों पर है? यौधेय गणराज्य के सिक्कों पर हुआ है। यौधेयों के सिक्कों पर ग्यारह मुख वाले भगवान कार्तिकेय चित्रांकित हैं। और ये ध्यान रखिएगा, कुमार गुप्त प्रथम ने गुप्त वंश में पहली बार गजारोही प्रकार की एक नई मुद्रा जारी की। गजारोही प्रकार की मतलब हाथी पर बैठे हुए, गजारोही प्रकार की मतलब हाथी पर बैठे हुए। बात समझ में आ रही है? क्लियर हो रहा है? बहुत सारी बातें आज डिस्कस हो गई हैं इस टॉपिक में, और चूंकि अभी तक आप प्रश्नों को हैंडल कर रहे थे और अब ये देखिए बढ़िया आ गया, यही बात आ गई। यौधेयों के सिक्कों पर भी षडानन कार्तिकेय को चित्रांकित किया गया है। क्लियर हो रहा है? और अब ये प्रश्न है, चोल वंश में सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्के चोल वंश में दक्षिण भारत जारी करने का श्रेय उत्तम चोल को है। ठीक है, जबकि चोल वंश में सर्वाधिक स्वर्ण सिक्के राजराज प्रथम ने जारी किए। वो ये कह रहे हैं कि ये बताइए चोल वंश में सर्वाधिक स्वर्ण सिक्के वो राजराज प्रथम हैं। वो ये कह रहे हैं सर्वप्रथम किसने जारी किया, वो उत्तम चोल हैं। अब ध्यान देना ये होगा कि चोलों के सिक्कों पर भी कुछ विशेष चित्रांकन है। अब ये ध्यान रखिएगा, राजराज प्रथम यद्यपि कि राजराज प्रथम यद्यपि कि शैव धर्म का अनुयायी है, लेकिन उसके सिक्कों पर मुरलीधर भगवान श्री कृष्ण का चित्रांकन हुआ है। चोल शासक राजराज प्रथम के सिक्कों पर मुरलीधर भगवान श्री कृष्णा का चित्रांकन हुआ है, ये बात याद रखिएगा। और राजेंद्र प्रथम के सिक्कों पर मछली चेरों का राजकीय चिन्ह है, धनुष पांड्यों का राजकीय चिन्ह है, सिंह चोलों का राजकीय चिन्ह है। इन तीनों का राजकीय चिन्ह राजेंद्र प्रथम के सिक्कों पर है, यानी कि मत्स्य का, धनुष का और सिंह का चित्रांकन चोल शासक राजेंद्र प्रथम के सिक्कों पर हुआ है। मुझे एक बात और याद आ रही है, अब शेयर करना चाहूँगा। वो हिंदयवन शासक है, आपको पता है, अगाथोक्लीज।
अगाथोक्लीज, उसके सिक्कों पर भगवान श्री कृष्ण और हलधर बलराम का चित्रांकन हुआ है। अगाथोक्लीज के सिक्कों पर भगवान श्री कृष्ण और हलधर बलराम का चित्रांकन हुआ है। तो मुझे उम्मीद है आज, अभी सिक्के तो बहुत सारे हैं एंशिएंट इंडिया में, बहुत सारे का मतलब मैंने केवल उन सिक्कों की चर्चा की है जो परीक्षा में कभी ना कभी पूछे गए हैं, या फिर इन प्रश्नों में जो अक्सर कभी रिपीट भी हो सकते हैं, भविष्य में किसी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपने आज की क्लास को नोट किया होगा, इसका स्क्रीनशॉट लिया होगा और ये क्लास आपके लिए काफ़ी उपादेय साबित होगी। इसी उम्मीद के साथ आज मैं अपनी क्लास को समाप्त करने की घोषणा कर रहा हूँ। मुझे विदा दें, धन्यवाद, नमस्कार।